तो जैसे ही आप अपने YouTube एप पे ओपन करते होंगे तो बहाँ पर आपको आपकी Gmail ID दिखाई देती होगी अब यदि आपको अपने दोस्ते की ID अपने YouTube एप पे पर लोग इन करनी है तो आप उसे कैसे कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में हम अच्छी तरीके से जानने वाले हैं How to add another account in YouTube वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आप अपने YouTube एप पे ओपन कर लीजेगा जैसे ही मैंने अपने YouTube एप पे ओपन किया आप यहां नीचे की और देखिए को यू लिखा दिखाई दे रहा होगा बारीक अप्छरों में और यहां पर मेरी प्रोफाल पिक्चर दिखाई दे रही है मतलब अभी YouTube एप पे पर मेरी email ID लॉग इन है तो आपको इस प्रोफाल पिक्चर वाले option पर किलिक कर देना है अब जैसा ही आप अपनी प्रोफाल पिक्चर वाले option पर किलिक करेंगे इस तरीके का पेज आपको दिखाई देगा तो यहां पर आपको सुच अकाउंट का option मिलता है तो आपको इस सूच अकाउंट वाले option पर click कर देना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर मेरी profile picture दिखाई दे रही है और मेरे channel का नाम दिखाई दे रहा है रौनक रावत और कितने subscriber दिखाई दे रहा है यहाँ बारीक अच्छरों में लिखा है 4510 तो जो भी channel पर नए है चैनल को subscribe कर लिजे और bell icon को और पर जरोड प्रेस कर लिजेगा और यहाँ पर right का sign लिखा है right के sign का मतलब यह है कि अभी मैं इस email ID से YouTube app पर चला रहा हूँ अब मैं आप लोगों के सामने एक नया account लॉग इन करूंगा अपने YouTube app पर तो आप मैं आपको finally बता रहा हूँ how to add another account in YouTube तो उपर आप यहाँ पर देख सकते है account लिखा है और यहाँ पर प्लस वाला icon है तो आपको इस प्लस वाले icon पर click कर देना है check in info कुछ इस तरीके का लिखा आएगा उसके बाद आपके phone पर कुछ इस तरीके का page दिखाई देगा आप अपना email ID डाले या फिर phone number डाले तो मुझे email ID अच्छे से याद है तो यहाँ पर मैं अपना email ID type कर देता हूँ तो मैंने अपना email ID टाइप कर दिया अब नीचे आप यहाँ पर देख सकते यहाँ पर नेश्टे का option मिलता है तो मैं इस नेश्टे वाले option पर click कर देता हूँ अब जैसे यहाँ नेश्टे वाले option पर click करेंगे यहाँ पर देखिए हाई बंदिना और यहाँ पर email ID दिख रहा है अब ही हमसे क्या पूछ रहा है enter your password तो मैं यहाँ पर type कर देता हूँ तो मैंने अपना password type कर दिया है यहाँ देखिए 100 password का option आता है जैसे यहाँ यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर आपका password visible हो जाएगा मतलब आप देख सकते हैं आपने कुछ गलत तो नहीं डाला है तो अभी हम इसे 100 password को बंद कर देते हैं अब यहाँ पर नीचे next step का option दिख रहा है तो हम इस next step बाले option पर click करते हैं अब कुछ इस तरीके का page आपको दिखाई देगा तो यह सब आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजेगा आपका knowledge बढ़ेगा knowledge लेना बहुत ज़्यादा जरूरी है अब I agree पर मैं click करता हूँ क्योंकि मुझे इनकी terms और condition को accept करना पड़ेगा है इसलिए मैंने I agree पर click किया अब यहाँ पर आपसे यह कुछ पूछ रहा है तो आप इसको अच्छी तरीके से पढ़ लीजेगा अभी फिलाल मैं इसे not now कर देता हूँ देखिए जैसे ही मैंने not now किया आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरी ID से यह किसकी ID पर आ गया है सबस्क्राइब करके बैल आइकन कॉल पर जरूर प्रेस कीजे